Welcome to OnlyIAS। स्वागत है आप सभी लोगों का Prelim Booster News Discussion में। आज है 19 November 2020। तो आइए देख लेते हैं ऐसे कौन से इंपॉर्टेंट आर्टिकल्स हैं जो आज हम कवर करने वाले हैं। हमारा पहला आर्टिकल आर्टिकल 32 ऑफ द इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन के बारे में है। सुप्रीम कोर्ट के सामने एक पिटीशन फाइल की गई थी जिसको हेड कर रहे थे chief justice of India S A Bobde. वहां पर उन्होंने कहा इस पिटीशन के दौरान कि इस पिटीशन को सुप्रीम कोर्ट में आर्टिकल 32 की रेमेडी अवेल करने के लिए फाइल करने से पहले हाई कोर्ट को क्यों नहीं अप्रोच किया गया। अगर हर कोई आर्टिकल 32 की रेमेडी अवेल करने के लिए सुप्रीम कोर्ट को अप्रोच करेगा तो सुप्रीम कोर्ट में आर्टिकल 32 के केसेस पाइल अप हो जाएंगे, फिर इसका जो ऑब्जेक्टिव है वो मीट नहीं हो पाएगा। इसके लिए जरूरी है कि पहले हाई कोर्ट को अप्रोच किया जाए। ऐसा उन्होंने इसलिए कहा ताकि वो डिस्करेज कर सकें कि हर व्यक्ति सुप्रीम कोर्ट को ना अप्रोच करने लग जाए। अब यहां पर देखिए, ये केस था एक केरला के जर्नलिस्ट सिद्दीकी कप्पन का, जिनके ऊपर आरोप था कि हाथरस केस के बाद वो केरला से उत्तर प्रदेश आए कास्ट बेस्ड वायलेंस को भड़काने के लिए, जहां रास्ते में उन्हें गिरफ्तार कर लिया गया और उनके ऊपर यूएपीए के तहत केस फाइल कर दिया गया। अब हाथरस केस में देखिए, एक 19 साल की बच्ची के साथ गैंगरेप की घटना आई थी, जिसके कुछ समय बाद उस बच्ची की मौत भी हो गई थी। आर्टिकल 32 के बारे में बात करते हैं। ये एक फंडामेंटल राइट है जो हर व्यक्ति को इंडिया में मिलता है। आर्टिकल 32 राइट टू कॉन्स्टिट्यूशनल रेमेडीज का प्रावधान करता है, संवैधानिक उपचारों का अधिकार देता है। यहां पर देखिए, सुप्रीम कोर्ट ने सुप्रीम कोर्ट को आर्टिकल 32 रिट्स जारी करने का अधिकार देता है ताकि फंडामेंटल राइट्स को इन्फोर्स किया जा सके। पांच तरीके के रिट जो कोर्ट है वो जारी कर सकता है। पहला है हैबियस कॉर्पस। अगर किसी व्यक्ति को, ये देखिए पर्सनल लिबर्टी से रिलेटेड है, अगर किसी व्यक्ति को इलीगल तरीके से डिटेन किया गया है या रॉन्गफुल अरेस्ट है, अगर किसी भी व्यक्ति को अरेस्ट किया गया है तो 24 घंटे के भीतर उन्हें मजिस्ट्रेट के सामने प्रस्तुत करना होता है, जिसमें ट्रेवल टाइम कैलकुलेट नहीं किया जाता। तो अगर ऐसा नहीं किया गया है तो हैबियस कॉर्पस का रिट जारी किया जाता है। मैंडेमस का रिट तब जारी किया जाता है जब सुप्रीम कोर्ट या हाई कोर्ट पब्लिक ऑफिशियल्स को, गवर्नमेंट को या फिर जो लोअर कोर्ट्स हैं उनको डायरेक्ट करते हैं कि वो अपनी स्टैच्यूटरी ड्यूटीज को अच्छे से परफॉर्म करें। क्यू वारंटो यानी कि किस हक से, जब कोई व्यक्ति वो काम कर रहा होता है जिसके लिए वो ऑथोराइज नहीं है तो फिर उनसे ये सवाल किया जाता है क्यू वारंटो की तरह कि वो किस अधिकार से इस ऑफिस पर ये काम कर रहे हैं। प्रोहिबिशन में ये होता है कि किसी जुडिशियल या फिर क्वासी जुडिशियल अथॉरिटी को उनकी प्रोसीडिंग को स्टार्ट करने से या कंटिन्यू करने से रोक दिया जाता है कि आपने जो काम किया बस वहीं पर रुक जाइए, इसके आगे हम देखेंगे। सर्शियोरारी में ये होता है कि अगर कोई जुडिशियल या क्वासी जुडिशियल बॉडी या एडमिनिस्ट्रेटिव अथॉरिटी कोई जजमेंट या ऑर्डर पास कर चुकी है तो उसे री एग्जामिन किया जाता है कि ये सही था या गलत था। यही मेन डिफरेंस है सर्शियोरारी में और यहाँ पर प्रोहिबिशन में। प्रोहिबिशन में केस को बीच में ही रोक दिया जाता है, इसी को बीच में ही रोक दिया जाता है, जबकि सर्शियोरारी में केस खत्म होने के बाद की बात होती है। अगर फंडामेंटल राइट्स का वायलेशन होता है तो कोई भी व्यक्ति सुप्रीम कोर्ट या हाई कोर्ट को अप्रोच कर सकता है। आर्टिकल 32 सुप्रीम कोर्ट को, जबकि आर्टिकल 226 हाई कोर्ट को रिट ज्यूरिसडिक्शन ग्रांट करता है। आर्टिकल 32 काफी सिग्निफिकेंट है। बी आर अंबेडकर जी ने इसे Soul and heart of constitution कहा था कॉन्स्टिट्यूएंट असेंबली की डिबेट के दौरान। सुप्रीम कोर्ट ने Romesh Thapar versus state of Madras case में भी इस बात को अफर्म किया था कि ये गारंटी करता है कि सुप्रीम कोर्ट रेमेडी प्रोवाइड करवाएगा अगर फंडामेंटल राइट्स का वायलेशन होता है तो, मतलब कि सुप्रीम कोर्ट रिफ्यूज नहीं कर सकता। हालाँकि सुप्रीम कोर्ट ने यह कहा है कि पहले आप हाई कोर्ट के चैनल से होकर आइए, वहां की रेमेडी एक्सप्लॉइट कर लीजिए, तब आप हमारे पास आइए। देखिए रिट ज्यूरिसडिक्शन आर्टिकल 32 और आर्टिकल 226 का थोड़ा सा डिफरेंट है, जहां पर सुप्रीम कोर्ट और हाई कोर्ट के अधिकार हैं। सुप्रीम कोर्ट की बात करें तो सुप्रीम कोर्ट केवल फंडामेंटल राइट के केस में ही रिट जारी कर सकता है, जबकि जो हाई कोर्ट है वो लीगल राइट्स के केसेस में भी रिट जारी कर सकता है। मतलब यहां पर हाई कोर्ट का जो अधिकार है वो ज्यादा वाइडन है। टेरिटोरियल वाइडनेस की अगर हम बात करें तो सुप्रीम कोर्ट पूरे इंडिया के लिए रिट जारी कर सकता है, जबकि हाई कोर्ट रेस्पेक्टिव स्टेट के लिए ही, जहां पर वो है वहीं पर जहां उनका क्षेत्राधिकार है वहीं के लिए केवल रिट जारी कर सकते हैं। सुप्रीम कोर्ट रिट जारी करने के लिए रिफ्यूज नहीं करेगा अंडर आर्टिकल 32, जबकि ऐसा कोई कंपल्शन हाई कोर्ट के ऊपर नहीं है, ये उनके ऊपर डिस्क्रिशनरी है और वो ऐसा करने से मना भी कर सकते हैं। जो हमारा अगला आर्टिकल है वो रिजर्व बैंक इनोवेशन हब के बारे में है। आरबीआई ने अभी हाल ही में इनोवेशन हब, जिसके चेयरमैन क्रिस गोपाल कृष्णन बने, उसे अनाउंस किया। ये जो इनोवेशन हब होगा ये प्रमोट करेगा, सपोर्ट करेगा क्रॉस थिंकिंग को, जहां पर कुछ इनोवेटिव आइडियाज को इमर्ज करने का प्रयास किया जाएगा। अब ये इनोवेटिव आइडियाज हमें चाहिए क्यों? हमें इनोवेटिव आइडियाज चाहिए जहां पर इनोवेटिव टेक्नोलॉजीज का इस्तेमाल किया जा रहा हो फाइनेंशियल सेक्टर में। अब फाइनेंशियल सेक्टर में अगर इनोवेटिव टेक्नोलॉजी का इस्तेमाल किया जाएगा तो क्यों किया जाएगा? देखिए, इसका इस्तेमाल हो सकता है नई नई फाइनेंशियल सर्विसेज को डेवलप करने के लिए, फाइनेंशियल इंक्लूजन के लिए। तो ये जो रिजर्व बैंक का इनोवेशन हब होगा ये एक इंक्यूबेशन सेंटर की तरह काम करेगा। इंक्यूबेशन सेंटर कोई भी ऐसा सेंटर होता है जो सपोर्ट करे, आपको कोई मदद करता है, सपोर्ट करता है, तो वो आपका इंक्यूबेटर हो सकता है। ठीक है, अब यहाँ पे नए नए आइडियाज को, कैपेबिलिटीज को सपोर्ट किया जाएगा ताकि इनोवेटिव फाइनेंशियल सर्विसेज या प्रोडक्ट्स को डेवलप किया जा सके। ये देखिए, चार ऑब्जेक्टिव्स के साथ काम करेंगे। बैंकिंग सर्विसेज को एफिशिएंट बनाना, फाइनेंशियल इंक्लूजन को बढ़ावा देना, कंज्यूमर प्रोटेक्शन मतलब जो सर्विसेज हम अवेल करते हैं, हमारी सर्विसेज अक्सर खतरे में रहती हैं, उसे प्रोटेक्ट करना, और इमरजेंसी के समय में बिजनेसेस कैसे कंटिन्यू रहें उसके लिए सोल्यूशन ढूंढना। फीचर ये रहेगा कि यहाँ पर ये जो इनोवेशन हब है ये फाइनेंशियल सेक्टर इंस्टीट्यूशंस के साथ, टेक्नोलॉजी इंडस्ट्रीज के साथ, एकेडमिक इंस्टीट्यूशंस के साथ कोऑर्डिनेट करेंगे और कुछ फाइनेंशियल इनोवेशंस के प्रोटोटाइप्स डेवलप किए जाएंगे। प्रोटोटाइप एक स्मॉल स्केल का कोई भी प्रोजेक्ट हो सकता है जिसको बड़ा बनाने के लिए फंडिंग चाहिए होगी, तो एक थोड़ा उसका मॉडल तैयार कर लेते हैं, बाद में फिर उसे मैसिव स्केल पर लेकर जाते हैं। यहाँ पर देखिए, जो इनोवेशन हब होगा उसका अपना इंटरनल इंफ्रा भी होगा, जहां पर वो फाइनेंशियल टेक्नोलॉजी में जो रिसर्चेस हैं, जिसे आप फिनटेक रिसर्च कहते हैं, उसके लिए काम करेंगे, इंगेजमेंट वगैरह इंश्योर करेंगे इनोवेटर्स के साथ भी, स्टार्टअप्स के साथ भी।
बात करें अगर कृष्ण गोपालन गोपाल कृष्णन कमेटी के बारे में, जो भी पहले बनी थी कुछ समय पहले, मिनिस्ट्री ऑफ इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी ने इसे बनाया था सितंबर 2019 में। इन्होंने अपनी रिपोर्ट दी थी कि जो नॉन पर्सनल डेटा है लोगों का, उसकी गवर्नेंस का फ्रेमवर्क क्या होना चाहिए। इनकी रिपोर्ट जुलाई 2020 में आ गई थी, तो ये एक एडिशनल इंफॉर्मेशन है। हमारा अगला आर्टिकल ब्रू ट्राइब के बारे में है। जो मिजोरम के ब्रू रिफ्यूजीज हैं जो राइट now Tripura में हैं, उन्होंने डिमांड करी कि अभी कुछ समय पहले जो चार पक्षों का यानी कि क्वाडी पार्टाइट एग्रीमेंट साइन किया गया था न्यू दिल्ली में जनवरी में इसी साल में, आप उसे स्टार्ट करिए। अब देखिए जो एग्रीमेंट था उसके बारे में मैं आपको बता दूं कि जो ब्रू ट्राइब है वो नॉर्थ ईस्ट के चार स्टेट्स में रहती है, त्रिपुरा, आसाम, मणिपुर, मिजोरम। जो मिजोरम में ब्रू ट्राइब रहा करती थी उनके खिलाफ काफी वायलेंस हुआ 1997 के दौरान, क्योंकि जो वहां की मिजो ट्राइब्स थी उनका ये मानना था कि ब्रू ट्राइब वहां के लोकल नहीं है, ये लोग बाहरी हैं। जिसके तहत लगभग सैंतीस हजार ब्रू, ब्रू ट्राइब के लोग जो पड़ोसी राज्य है त्रिपुरा, वहां पर आके बस गए। समय के साथ पांच हजार लोग तो वापस चले गए हैं, लेकिन बत्तीस हजार लोग अभी भी त्रिपुरा में ही हैं। तो उनके लिए रिहेबिलिटेशन के लिए एक प्लान डेवलप किया गया कि इन्हें हम मिजोरम में वापस नहीं भेजेंगे, त्रिपुरा में ही इन्हें रख दिया जाएगा। तो उसके लिए चार पक्षों ने मिलकर यहाँ पर एक एग्रीमेंट साइन किया था। इसमें जो चार पक्ष हैं वो मैं बता देता हूँ। एक तो सेंट्रल गवर्नमेंट है, दूसरा ये ब्रू ट्राइब के लोग हैं, तीसरा मिजोरम की सरकार और चौथा त्रिपुरा की सरकार। ये चार पार्टीज थी जिन्होंने एग्रीमेंट साइन किया, जिसमें ये कहा गया कि इन ट्राइब के जो इंडिविजुअल्स हैं उनको चार लाख की एक एफडी दी जाएगी जो दो साल बाद ही यूज में आ सकेगी। इन्हें पाँच हज़ार रुपये पर मंथ दिए जाएंगे ताकि अपनी एक्टिविटीज़ कर सकें। वन पॉइंट फाइव लाख रुपीज़ घर बनाने के लिए दिया जाएगा, फ्री राशन दिया जाएगा पीडीएस के थ्रू ताकि अपना खर्च चला सकें। तो कुल मिला के एक बढ़िया सा रिहेबिलिटेशन पैकेज तैयार किया गया है। इसकी बात तो हो गई, एग्रीमेंट तो साइन हो गया, बट अभी तक स्टार्ट नहीं हुआ है। तो वही जो मिजोरम की ब्रू रिफ्यूजीज त्रिपुरा में रह रहे हैं, उन्होंने भी डिमांड करी है कि आपने जो एग्रीमेंट साइन किया है उसे कंटिन्यू तो करिए। ये रियांग डायलेक्ट यानी कि जो कोकबोरोक लैंग्वेज है उसकी जो एक बोली है रियांग, उसको बोलते हैं। देखिए जो ब्रू ट्राइब के लोग हैं इन्हें रियांग ट्राइब भी कहा जाता है। ये इनका जो एक होजागिरी फोक डांस है वो पूरी दुनिया में काफ़ी फेमस है। बुइजू, बिहू नहीं, बिहू तो असम का है, ब्यूजू जो है वो एक बहुत ही पॉपुलर फेस्टिवल है रियांग ट्राइब का। त्रिपुरा में इन्हें पीवीटीजी भी डिक्लेयर किया गया है, पार्टिकुलरली वल्नरेबल ट्राइब। मिजोरम में इन्हें टारगेट किया गया था, जिसके बाद ये रिफ्यूजी के तौर पर त्रिपुरा में आ गए थे। ब्रू रियांग रिफ्यूजी एग्रीमेंट अभी जो किया गया है वो तेईस साल के क्राइसिस को एंड करता है, जिसमें चार पार्टीज थी, मैंने आपको बता दिया, यूनियन गवर्नमेंट, त्रिपुरा, मिजोरम की गवर्नमेंट और ब्रू रियांग के रिप्रेजेंटेटिव्स। जो हमारा अगला आर्टिकल है वो अथिरापल्ली हाइड्रो इलेक्ट्रिक प्रोजेक्ट के बारे में है। हाल ही में कई सारे जो एनवायरमेंटल ग्रुप्स हैं और कलेक्टिव्स हैं उन लोगों ने मिलकर ये जो अथिरापल्ली हाइड्रो इलेक्ट्रिक प्रोजेक्ट है इससे कंटिन्यू ना करने के लिए प्रोटेस्ट स्टार्ट कर दिया है। अथिरापल्ली हाइडल इलेक्ट्रिक प्रोजेक्ट लगभग 40 साल पहले इसे प्लान किया गया था, लेकिन कई सारे प्रोटेस्ट की वजह से, विरोध की वजह से वो आज तक ग्राउंड पर नहीं आ पाया है। एक बार फिर से इसके खिलाफ प्रोटेस्ट स्टार्ट हो गया है, क्योंकि जून 2020 में केरला की गवर्नमेंट ने अथिरापल्ली हाइड्रो इलेक्ट्रिक प्रोजेक्ट के लिए, जो कि चलाकुडी रिवर पर है, थिरुस्सुर डिस्ट्रिक्ट जो केरला का है, वहां पर चलाकुडी रिवर के ऊपर इस प्रोजेक्ट को बनाया जा रहा है। ये जो पराम्बिकुलम टाइगर रिजर्व है उसके बफर जोन में आएगा। यहाँ पर लगभग साढ़े पाँच किलोमीटर की एक टनल बनाने का भी प्लान किया गया है फॉरेस्ट के एरिया में, लेकिन जो इन्वायरमेंटल एक्सपर्ट हैं वो इसका विरोध कर रहे हैं कि इससे वहाँ की बायोडाइवर्सिटी को काफ़ी लॉस होगा। इसकी कैपेसिटी 163 मेगावाट की होगी। अभी का ये जो बवाल है वो इसलिए शुरू हुआ है क्योंकि केरला की स्टेट गवर्नमेंट ने अभी हाल ही में नो ऑब्जेक्शन सर्टिफिकेट एनओसी दे दिया है Kerala state board electricity board को, और ये कह दिया कि ये एनओसी सात साल के लिए एप्लीकेबल है। इन बिटवीन आप सेंट्रल गवर्नमेंट से अप्रूवल ले लीजिए और अपना काम स्टार्ट कर दीजिए। ऐसे प्रयास इसके पहले भी कई बार हो चुके हैं उन्नीस सौ पंचानवे से ही, लेकिन जब जब ये प्रयास हुए हैं वहाँ की जो ट्राइबल पॉपुलेशन है उन्होंने इसका विरोध किया है और जो इन्वायरमेंटल ग्रुप्स हैं उन्होंने भी इसका विरोध किया है। कई बार कोर्ट केसेस हुए हैं जिसकी वजह से ये प्रोजेक्ट लगातार हाल्ट पर रहा है, रुका रहा है। कंसर्न यही है कि इससे जो वहाँ का फ्रेजाइल रिवर इकोसिस्टम है अथिरापल्ली का, वो बहुत ही बुरी तरीके से प्रभावित हो जाएगा, जहाँ की बायोडाइवर्सिटी बहुत ही ज़्यादा बढ़िया है। अब चलाकुडी रिवर के बारे में बात कर लेते हैं। ये तमिलनाडु का जो अन्नामलाई रीजन है वहां से ओरिजिनेट होती है और केरला की चौथी सबसे लंबी रिवर है। ये पलक्कड़, थिरुस्सुर और एर्नाकुलम जो डिस्ट्रिक्ट हैं केरला के, वहां से होकर गुजरती है और बाद में पेरियार रिवर में जाके मर्ज हो जाती है एर्नाकुलम डिस्ट्रिक्ट में। अथिरापल्ली फाल और वेझाचल फाल जो कि बहुत ही फेमस हैं, बहुत बढ़िया टूरिस्ट प्लेस है, वो इसी नदी पर बनते हैं। इनकी कुछ ट्रिब्यूटरीज हैं परम्बिकुलम, करियाकुट्टी, सोलायार, करप्परा और अनाकयम। याद ना भी रहे तो समस्या का विषय नहीं है। परम्बिकुलम टाइगर रिजर्व के बारे में बात करते हैं। वेल प्रोटेक्टेड इकोलॉजिकल पोर्शन है ये, जो कि अन्नामलाई जो लैंडस्केप है, लैंडस्केप है या एरिया है, नेलियामपैथी और अन्नामलाई लैंडस्केप सदर्न वेस्टर्न घाट में, वहां पर ये आपको मिलेगा। पलक्कड़ डिस्ट्रिक्ट जो केरला का है वहां पर ये है। टाइगर रिजर्व 2008-9 में इसे डिक्लेयर किया गया था। यहाँ पर साइंटिफिकली जो सागौन का प्लांटेशन है वो किया गया था, बाद में जो फॉरेस्ट लैंड के साथ मर्ज कर दिया गया। तो ये दुनिया का पहला ऐसा साइंटिफिक टीक प्लांटेशन था। जो हमारा अगला आर्टिकल है वो first green energy convergence project के बारे में है। अब यहाँ पर देखिए कन्वर्जेंस की बात क्यों की जा रही है, क्योंकि यहाँ पर ग्रीन एनर्जी के लिए कन्वर्जेंस किया जाएगा कुछ ऐसे सेक्टर्स का जो कंपैरेटिवली अलग माने जाते हैं। कॉन्टेक्स्ट ये है कि हाल ही में EECL energy efficiency services limited ने, जो कि एक ज्वाइंट वेंचर है कई सारे PSUs का, ministry of power and department of new and renewable energy के तहत, उन्होंने एक एमओयू साइन किया है गोवा के लिए कि वहां पर वो इंडिया का फर्स्ट कन्वर्जेंस प्रोजेक्ट लगाएंगे। कन्वर्जेंस प्रोजेक्ट में मतलब ये है कि कुछ ऐसे सेक्टर्स होते हैं जो अलग थलग माने जाते हैं, जैसे सोलर एनर्जी, एनर्जी का स्टोरेज करना और एलईडी लाइट्स ये अलग-अलग चीज़ें हैं, मतलब इनका आपस में कोई मिक्सचर नहीं है, मतलब ये मिलते जुलते नहीं है, लेकिन इनको आपस में कन्वर्ज किया जाएगा ताकि हम ग्रीन एनर्जी को प्रमोट कर सकें। अब यहाँ पर सॉल्यूशंस निकाले, निकाले जाएंगे रिन्यूएबल एनर्जी के लिए, इलेक्ट्रिसिटी की मोबिलिटी के लिए और क्लाइमेट चेंज को कर्व करने के लिए हम कुछ प्रयास कर सकें, इसके सॉल्यूशंस हम यहाँ पे ड्रॉ करने का प्रयास करेंगे। मैकेनिज्म ये होगा कि यहाँ पे हम कुछ इंटरवेंशंस करेंगे जहां पर जो गैप्स हैं एनर्जी इकोसिस्टम में उसे फुलफिल करेंगे कि अगर हम जो एनर्जी प्रोड्यूस कर रहे हैं सोलर पावर के माध्यम से उसे एलईडी लाइट्स के थ्रू गांवों वगैरह में ट्रांसफर कर दें या उस एनर्जी को अच्छी तरीके से स्टोर कर पाएं, तो इससे हम अपने एटमॉस्फेयर को सिक्योर कर पाएंगे। अब यहाँ पर देखिए सोलराइज्ड एग्रीकल्चर फीडर्स तैयार किए जाएंगे। जो फीडर्स होते हैं ना वो इलेक्ट्रिसिटी को डाइवर्ट करते हैं कि ये जो इलेक्ट्रिसिटी जा रही है वो एग्रीकल्चर पर्पज से जा रही है और ये नॉन एग्रीकल्चर पर्पज से जा रही है। तो जो सोलर एनर्जी होगी उसका भी ऐसा ही डिवीजन कर दिया जाएगा। एलईडी स्ट्रीट लाइट्स गांवों में जो होंगी वो सोलर एनर्जी से जलाई जाएंगी और बैटरी एनर्जी स्टोरेज सिस्टम भी डेवलप कर लिया जाएगा। बेनिफिट इसका ये होगा क्योंकि गोवा ने अभी टारगेट किया है कि 150 मेगावाट ग्रीन एनर्जी 3 साल में पैदा करनी है और वो 100 मेगावाट का सोलर पावर प्लांट भी बनाना चाहते हैं। तो ये जो प्रोजेक्ट है ये गोवा के टारगेट को भी मीट करने में हेल्प करेगा। अब यहाँ पर EESL के बारे में बात करें तो ये 2009 में फंड किया गया था। जॉइंट वेंचर है 4 PSUs का, NTPC का, पावर फाइनेंस कॉर्पोरेशन लिमिटेड का, रूरल इलेक्ट्रिफिकेशन कॉर्पोरेशन लिमिटेड और पावर ग्रिड कॉर्पोरेशन लिमिटेड का। मिनिस्ट्री ऑफ पावर के तहत काम करती है और इसे सुपर एनर्जी सर्विस कंपनी का भी दर्जा दिया गया है। जो हमारा अगला आर्टिकल है वो ट्यूबरकुलोसिस के बारे में है। अभी हाल ही में स्टेप अप फॉर टीबी 2020 एक रिपोर्ट आई है जो कि टीबी पार्टनरशिप और जो मेडिसिन सेंस फ्रंटियर्स, जिन्हें आप डॉक्टर्स विदाउट बॉर्डर्स के नाम से भी जानते हैं, उनके द्वारा पब्लिश की गई। उन्होंने ये हाईलाइट किया कि इंडिया टीबी के लिए ढंग से काम नहीं कर रहा है। कोविड नाइन्टीन के बाद तो केसेस और भी खराब हो गए हैं, इंडिया को और ध्यान देना चाहिए, लेकिन इंडिया नहीं कर रहा है। यहाँ पे जो ड्रग रेजिस्टेंट टीबी है जिसमें नॉर्मल दवाइयाँ काम नहीं करती, उसमें पेशेंट्स को बेडाक्विलिन और डेलामैनिड देना होता है, लेकिन इंडिया अच्छे से दे नहीं रहा है। देखिए टीबी की बात करें तो ये एक बैक्टीरिया जिसे माइकोबैक्टीरियम ट्यूबरकुलोसिस कहा जाता है उससे होता है, जो लंग्स को अफेक्ट करता है। पर्सन टू पर्सन हो सकता है, किसी व्यक्ति को टीबी है, वो खांसता है, छींकता है तो सामने वाले व्यक्ति को भी टीबी का खतरा रहता है। सिम्टम्स ये हैं कि कफ होगा थूक के साथ, कई बार ब्लड भी आ जाता है, चेस्ट में पेन होता है, कमजोरी लग-, अ, रहती है, वेट बहुत तेजी से कम होता है, फीवर काफ़ी तेज आ जाता है। ठीक है, ट्रीटमेंट देखिए इसका पॉसिबल है। 6 महीने का प्रॉपर कोर्स होता है, 4 एंटी माइक्रोबियल ड्रग्स दवाइयाँ दी जाती हैं, लेकिन बहुत प्रॉपर तरीके से मेडिकेशन करना होता है। अगर मेडिकेशन मिस किया गया तो फिर जो टीबी होता है वो ड्रग रेजिस्टेंट हो जाता है। अगर ड्रग रेजिस्टेंट टीबी हो गया तो फिर सेकेंड लाइन की मेडिसिन दी जाती है, उसको भी क्योर कर सकते हैं, लेकिन फिर ज़्यादा अच्छी तरीके से हमें मेडिकेशन देना होता है, फिर वहां पर हमें ये दवाइयां देनी होती हैं, that is bedaquiline और डेलामेनिड। ये ड्रग रेजिस्टेंट के तौर पे काम आती हैं। अगर उसमें भी अच्छे से क्योर नहीं हो पाया तो फिर एक्सटेंसिवली ड्रग रेजिस्टेंट टीबी हो जाता है, एक्सडीआर टीबी। फिर इसे क्योर करना तो बिल्कुल लगभग नहीं ही हो पाता है और इस केस में फिर पेशेंट की हालत बहुत ज़्यादा खराब हो जाती है। ट्यूबरकुलोसिस जो है वो दुनिया का डेडलीस्ट इन्फेक्शियस डिसीज है। केवल 2019 में इससे 1.4 मिलियन लोग मारे गए हैं। इंडिया के बारे में बात करें तो इंडिया ने कई सारे इनिशिएटिव लिए हैं एलिमिनेटिंग टीबी बाय टू, अ, 2025, 2025 तक हमारा प्लान है कि हम इसे एलिमिनेट करेंगे इंडिया से, जबकि जो डब्ल्यू एच ओ का टारगेट है वो 2030 का है, हमने 5 साल पहले का टारगेट रखा है। निक्षय इकोसिस्टम, इसमें टीबी के बारे में प्रॉपर इन्फॉर्मेशन दी जाती है और जो भी प्रोडक्टिविटी वगैरह है, एक्टिविटीज़ है, उनको मैनेज किया जाता है। निक्षय पोषण योजना है जिसमें फाइनेंशियल सपोर्ट दिया जाता है टीबी पेशेंट्स को ताकि वो न्यूट्रिशन वगैरह ले सकें। टीबी हारेगा देश जीतेगा कैंपेन सितंबर 2019 में शुरू किया गया था। कमिटमेंट ये है कि टीबी को एलिमिनेट करेंगे, अवेयर करेंगे लोगों को। एक सक्षम प्रोजेक्ट है जो कि टिस का है, Tata institute of social sciences का। ये काउंसलिंग करते हैं ताकि लोग मोटिवेटेड रहें, एनर्जी के साथ अपने मेडिकेशन वगैरह करते रहें ताकि वो ठीक हो सकें। अब देखिए ये जो कुछ स्टेटमेंट है, आप बताइए कौन सा ट्रू है कौन सा फॉल्स है। ये जवाब आपको कमेंट बॉक्स में देना है। सेशन आपने सुन लिया है, वापस से मत देखिएगा, रिकॉल करने की कोशिश करिए, देखिए कितनी सही जवाब आप दे पाते हैं। इस पूरे सेशन की PDF आपको टेलीग्राम चैनल पे मिल जाएगी जिसका लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में अवेलेबल है। आज के इस सेशन में बस इतना ही। Thank you very much.